आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
सो इस क्वेश्चन में हमें एक cylinder दिया गया है जो कि एक angular velocity omega naught से रोटेट कर रहा है और उसे हमने उसी रोटेटिंग स्टेट पे ही एक रफ हॉरिजॉन्टल फ्लोर पे जेंटली रख दिया। हमें निकालना है इस cylinder की वेलोसिटी जब ये प्योर रोलिंग के मोशन में आ जाएगा। तो यहाँ पे हम पहले सिचुएशन को समझते हैं, यहाँ पे हो क्या रहा है। यहाँ पे एक omega naught angular velocity से रोटेट करता हुआ एक cylinder हमने रफ ग्राउंड पे रखा है। तो यहाँ पे क्या होगा, जैसे ही ये ग्राउंड के सरफेस को टच करेगा तो इसका जो बॉटम मोस्ट पॉइंट है ये पीछे की तरफ जाने की टेंडेंसी रखेगा और इसके ऊपर एक उसको रोकने के लिए यहाँ पे एक फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा जो कि फॉरवर्ड डायरेक्शन में होगा। सो ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में जब फोर्स लग रहा है इसके ऊपर तो नेचुरली एक फॉरवर्ड डायरेक्शन में एक्सेलरेशन भी आएगा। उसे हम यहाँ पे सपोज कह देते हैं, डिनोट कर देते हैं स्मॉल ए लेटर से। यहाँ पे अब क्या हो रहा है कि ये इसकी लीनियर वेलोसिटी धीरे धीरे इस एक्सेलरेशन के कारण बढ़ेगी। ये बढ़ेगी तो इसका मतलब इसकी लीनियर काइनेटिक एनर्जी भी बढ़ रही है, पर काइनेटिक एनर्जी का जो रोटेशनल और लीनियर कंपोनेंट है इन दोनों का सम बराबर होना चाहिए क्योंकि एनर्जी हमेशा कंजर्व रहती है। तो यहाँ पे क्या होगा, इसकी लीनियर काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी और रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी कम होगी। तो इसका मतलब यहाँ पे इसकी जो angular velocity है ये धीरे धीरे डिक्रीज होगी और लीनियर वेलोसिटी बढ़ेगी फ्रॉम जीरो। तो यहाँ पे इसकी इनिशियल जो angular velocity है वो है omega naught और फाइनल हम किसी टाइम टी पे जब ये प्योर रोलिंग के मोशन को अटेन कर लेगा वहां पे हम कहते हैं इसकी angular velocity omega और लीनियर वेलोसिटी हम सपोज कहते हैं v। सो अब यहाँ पे हम इस omega और v इन दोनों की इक्वेशंस लिखेंगे। सो इसके लिए हमें क्या-क्या पता होना चाहिए, इसके लिए हम जो इक्वेशन लिखेंगे तो v हमारा आएगा v is equal to u plus A T के फॉर्म में और omega आएगा हमारा omega naught plus alpha t के फॉर्म में। तो हमारे पास ये a की वैल्यू, ये अल्फा की वैल्यू, u की वैल्यू और omega naught की वैल्यू पता होनी चाहिए। तो omega naught तो हमें गिवन ही है omega naught की तरह, u हमारा होगा जीरो क्योंकि ये इनिशियली रेस्ट पे रहेगा, क्योंकि इसकी इनिशियल लीनियर वेलोसिटी जो है वो जीरो रहेगी। हमें निकालना है यहाँ पे लीनियर एक्सेलरेशन की वैल्यू और angular acceleration की वैल्यू। तो देखते हैं हम इसे कैसे निकालेंगे। तो लीनियर एक्सेलरेशन यहाँ पे हमारा क्या होगा, हम लीनियर एक्सेलरेशन को लिख सकते हैं इस पे।
Net force in x direction divided by its mass. Mass हमें इसका गिवन है m, और जो net force in x direction क्या होगा, वो फ्रिक्शनल फोर्स है, क्योंकि इसके ऊपर नेट डायरेक्शन जो एक्स डायरेक्शन में कोई और फोर्स नहीं लग रहा है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे frictional force divided by m। और एंगुलर एक्सेलरेशन के हम, के लिए हम क्या लिख सकते हैं, हम एक इक्वेशन जानते हैं जो कि होती है torque is equal to moment of inertia times alpha, जहाँ पे अल्फा है इसका एंगुलर एक्सेलरेशन। तो यहाँ से हम अल्फा की वैल्यू लिख सकते हैं torque divided by moment of inertia. तो यहाँ पे हम टॉर्क और मोमेंट ऑफ इनर्शिया लिखेंगे इसके सेंटर ऑफ मास के अबाउट। तो सेंटर ऑफ मास इसका सेंटर पे होगा और इसके ऊपर टॉर्क कौन सा फोर्स लगाएगा, इसके ऊपर ये टॉर्क ये फ्रिक्शनल फोर्स ही लगाएगा, जिसकी वैल्यू होगी एफ आर के बराबर, क्योंकि ये फ्रिक्शनल फोर्स राइट डायरेक्शन में इसके सेंटर से आर डिस्टेंस दूर पे लग रहा है। तो ये एफ आर की वैल्यू है इसकी टॉर्क की, और मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस सॉलिड सिलेंडर के लिए हमारे पास आएगा M R square divided by two. तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, अल्फा की वैल्यू ये आ जाएगी two F upon M R. Now यहाँ पे क्योंकि अल्फा डिक्रीजिंग है, यानी कि इसकी जो angular velocity है ये डिक्रीजिंग है, तो अल्फा नेगेटिव होना चाहिए, तो हम यहाँ पे एक नेगेटिव साइन भी इंक्लूड करेंगे, क्योंकि ये एक तरीके से एंगुलर रिटार्डेशन का केस है। सो नाउ जब हमारे पास लीनियर एक्सेलरेशन और एंगुलर एक्सेलरेशन इन दोनों की वैल्यूज आ गई हैं, तो हम लीनियर वेलोसिटी का फंक्शन लिख सकते हैं u, u plus A T की हेल्प से। तो u हमारा है जीरो और a हमने निकाला है f by m, so f by m t, so इसका मतलब v हमारा, हमारे पास आएगा f t upon m. Similarly angular velocity का हम इक्वेशन लिख सकते हैं। angular velocity का इक्वेशन आएगा हमारे पास omega is equal to omega naught minus two F t divided by M R. So अब इन दोनों इक्वेशंस की मदद से हम क्या बता सकते हैं, हम इन दोनों इक्वेशंस की मदद से किसी भी टाइम इंस्टेंट पे इसकी लीनियर और angular velocity के बीच में हम रिलेशन बता सकते हैं, क्योंकि हमारे पास अगर टाइम नोन है, टाइम इंस्टेंट नोन है, तो हमारे पास यहाँ पे एक ही अननोन रहेगा जो कि है small F. So small F की मदद से हम इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करेंगे तो हमारे पास ये angular velocity और लीनियर वेलोसिटी के बीच में रिलेशन आ जाएगा। इस क्वेश्चन में हमें डायरेक्टली कोई टाइम इंस्टेंट नहीं बोला गया है, हमें बोला गया है कि हमें वेलोसिटी इस सिलेंडर की बतानी है जब ये प्योर रोलिंग का मोशन स्टार्ट कर दे। प्योर रोलिंग के केस में हमारे पास जो दोनों सरफेसेस जिनके बीच में रोलिंग हो रही है वहां पे कोई रबिंग नहीं होती है। So at pure rolling No rubbing is there. No rubbing का मतलब है यहाँ पे कि जब ये नो रबिंग की स्टेट को या फिर प्योर रोलिंग की स्टेट को अटेन कर लेगा तो इसका जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है, यानी कि इस सिलेंडर का जो बेस है, जिस पॉइंट पे ये फ्लोर से टच रहेगा, ये हमेशा रेस्ट पे रहेगा। तो यानी कि जब ये कोई भी पॉइंट इसमें रोटेट होकर के बॉटम मोस्ट पॉइंट पे आएगा तो उस पॉइंट पे इसके सारे फोर्सेस जो हैं इक्विलिब्रियम में रहेंगे। या फिर हम कह सकते हैं कि ये एक इंस्टेंटेनियस रेस्ट पे है, तो इसका मतलब यहाँ पे इसकी कोई वेलोसिटी नहीं होनी चाहिए, यानी कि हम यहाँ पे लिख सकते हैं ओमेगा आर और वी बराबर होंगे, क्योंकि ओमेगा आर का जो इफेक्ट रहेगा ये इसके ऊपर पीछे की तरफ रहेगा और ओमेगा का इफेक्ट, सॉरी वी का इफेक्ट आगे की तरफ रहेगा। सो हम इस स्टेट पे हमें इसकी लीनियर वेलोसिटी बतानी है। सो हमारे पास एक और इक्वेशन आ गई है यहाँ पे, omega r is equal to v. So हम यहाँ पे इन दोनों फंक्शंस में इसकी दोनों फंक्शंस की वैल्यू यहाँ पे हम डाल देंगे। सो वी हमारे पास है एफ टी अपॉन एम, ये होगा ओमेगा आर के बराबर। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं omega naught minus two F T by M R multiplied by R के बराबर। सो अब यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, हम जब इसे सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा F T upon M is equal to omega naught R minus two F T R upon M R. यहाँ से आर और आर कैंसिल, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास omega naught R is equal to F T upon M plus two F T upon M. So ये आएगा three F T divided by M. So now हम यहाँ पे इसे और कैसे लिख सकते हैं, हम यहाँ पे लिख सकते हैं थ्री मल्टीप्लाइड बाय वी के बराबर, क्योंकि एफ टी अपॉन एम हमारे पास इस वी के बराबर है। तो अब यहाँ पे हम v की वैल्यू निकाल सकते हैं ओमेगा नॉट के टर्म्स में, तो ये आ जाएगा हमारे पास omega naught R divided by three. तो हमें इस क्वेश्चन में इसकी लीनियर वेलोसिटी पूछी गई थी, सो हम ये वैल्यू डिटरमाइन कर चुके हैं।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।